सुप्रभात प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज एक नया दिन है तो मैं भी आपके लिए एक नया पाठ, नई कविता लेकर आई हूँ, जिसका नाम है मन करता है। हम्म मन मन तो बहुत कुछ करने को करता है, मेरा भी, आपका भी, लेकिन बच्चों का मन बहुत चंचल होता है। उनका मन तो बहुत चीज़ें करने को करता है। तो बच्चे बड़े सीधे साधे, सरल और कल्पनाशील होते हैं। सीधे साधे, ये तो अब आप ही जानते हैं कि बच्चे सीधे साधे या थोड़े बहुत शरारती भी होते हैं। चलो, बचपन में ये सब तो चलता है, थोड़ी बहुत शरारतें तो ज़रूरी होती हैं, लेकिन बच्चे मन के सच्चे ज़रूर होते हैं। वे कभी झूठ नहीं बोलते और उनकी कल्पना शक्ति भी बहुत अधिक होती है। वे बहुत अलग अलग अकल्पनीय चीज़ों की भी कल्पना कर लेते हैं, जो नहीं हो सकता वे वह भी सोच लेते हैं। प्रकृति की और संसार की सभी चीज़ें उन्हें आकर्षित करती हैं। वो जो भी चीज़ देख लें बस देखते ही रह जाते हैं। चाँद देखे वो भी उन्हें सुंदर लगता है, सूरज देखते हैं तो वो भी उन्हें सुंदर लगता है, पेड़ पौधे देखते हैं, पक्षी देखते हैं, सब चीज़ें उनको अपनी ओर खींचती हैं। इतने प्रश्न पूछते हैं कि बाप रे बाप। आप भी तो बहुत सारे प्रश्न पूछते होंगे ना अपने मम्मी पापा से, टीचर से। हम्म और आपके मन में तरह तरह की इच्छाएँ भी जगती हैं ना सारी चीज़ें देख के, काश मैं ये होता, काश मैं वो होता, काश मैं पक्षी होता, आसमान में उड़ता। तो ये काश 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 बहुत सोचते हैं आप। और खुलापन और आज़ादी चाहते हैं। कौन? बच्चे। आप लोग। आप लोगों को अगर कोई कहे ये कर लो, पढ़ लो, नहीं मैंने अभी पढ़ना नहीं है, मैंने खेलना है। जब देखो पढ़ने को बोलते रहते हो। मम्मी फिर कहती है पढ़ लो, फिर आप कहते हैं नहीं मुझे अभी टीवी देखना है। तो आप जो चाहते हैं वही करते हैं। आप आज़ाद रहना पसंद करते हैं, बंद कर नहीं रहना चाहते हो। क्यों? और आओ इसी भाव को एक कविता में हम पढ़ते हैं, जानते हैं कि बच्चों की क्या-क्या इच्छाएँ हैं, वो क्या-क्या बनना चाहते हैं। मुझे पता है ये जो कविता है ना, इसमें जो इच्छाएँ बताई गई हैं, आप लोगों की भी ज़रूर कोई ना कोई इच्छा इन इच्छाओं से मिलती जुलती होगी। चलो कविता पाठ करते हैं।
जानते हैं बच्चों का मन क्या करने को करता है? मुझे तो चित्र देख के ही थोड़ा बहुत आइडिया आ गया है कि बच्चे क्या क्या चाहते हैं। चलिए कविता पढ़ते हैं। मन करता है पंछी बन उड़ जाएँ हम, सूरज चंदा से बतियाते दूर दूर हो आए हम। मन करता है दूर देश रहती हैं परियाँ, लाल रुपहली सुंदर परियाँ, जादू की छड़ लिए हाथ में छूमंतर हो जाएँ हम। मन करता है। प्यारी प्यारी चंचल मछली अटखेली करती है जल है जल में, सागर सागर मचल मचल कर मोती कुछ चुन लाए हम। मन करता है। आसमान में घुमा करते घूंघर वाले काले बादल, गड़गड़ गड़गड़ शोर मचाकर टप टप जल बरसाए हम। मन करता है। बाहर सब कितना सुंदर है, भरा खजाना खुला हुआ है, तोड़ ताड़ कर बंधन सारे झोले अपनी भर लाए हम। मन करता है। तो बच्चों, आपने देखा कि बच्चों का क्या क्या करने को मन करता है। तो चलो इसका भावार्थ समझते हैं। मन करता है पंछी बन उड़ जाएँ हम। बच्चे कह रहे हैं कि हमारा मन करता है कि हम पंछी बनकर, पक्षी बनकर उड़ जाएँ। चिड़िया जैसे आसमान में उड़ती हैं, हम भी आज़ाद होकर आसमान में उड़ें और आसमान में उड़ते उड़ते हम सूरज और चाँद से बातें करें। बतियाते मतलब उनका ये मन कर रहा है कि वो उनसे बातें करें और दूर दूर हो आए हम। मन करता है। और कहते हैं उनका मन ये भी करता है कि पक्षी बनकर वो इतना ऊँचा उड़े और इतनी दूर दूर देशों में होकर आ जाएँ। तो वे आज़ाद रहना चाहते हैं, आसमान में पंख फैलाकर उड़ना चाहते हैं। फिर अगली पंक्ति देखिए। दूर देश रहती हैं परियाँ, लाल रुपहली सुंदर परियाँ, जादू की छड़ लिए हाथ में छू मंतर हो जाएँ हम। मन करता है। देखो बच्चों, बचपन में सब लोग सोचते हैं कि दूर एक देश है जहाँ पे परियाँ रहती हैं। बचपन में हम भी कुछ ऐसे ही सोचते थे कि दूर देश में कहीं परियाँ रहती हैं और वो लाल रंग के कपड़े पहने होते हैं उन्होंने, रुपहली रूप वाली सुंदर परियाँ होती हैं, उनका रूप खिला खिला होता है, वो बहुत सुंदर होती हैं। उनके हाथ में एक जादू की छड़ भी होती है। तो वो कहते हैं हम भी एक जादू की छड़ी ले उन परियों की तरह और छू मंतर हो जाएँ, यानी कि गायब हो जाएँ, है ना।
उनका भी ये मन करता है कि जादू की छड़ी हाथ में लेके वो छू मंतर हो जाएँ, गायब हो जाएँ। वो आपने देखा ही होगा, जादू के क्या बोलते हैं, छड़ी लेके जादू के हाथ में? आबरा का डाबरा गिली गिली छू, और चीज़ गायब हो जाती है, बस ऐसे ही। प्यारी प्यारी चंचल मछली, चंचल कौन होते हैं? बच्चे भी चंचल होते हैं जो एक जगह नहीं टिक सकते, कभी इधर कभी उधर भटकते रहते हैं। तो प्यारी प्यारी जो चंचल बड़ी मछलियाँ हैं, वो अटकेली यानी कि खेलती हैं पानी के अंदर। मछली तो पानी के अंदर ही रहती है ना, वो इधर जाती है उधर जाती है, बस तैरती रहती है। सागर सागर मचल मचल कर मोती कुछ चुन लाए हम, कहते हम हम भी सागर में जाएँ, इधर उधर घूमें, तैरें और वहाँ से मोतियों को चुनकर ले आएँ, हमारा मन करता है। आपको पता है ना, सागर की गहराई में सीप के अंदर मोती पाए जाते हैं। तो बच्चा यही इच्छा प्रकट कर रहा है कि वो भी सागर के अंदर जाए, गहराई में जाए और मोती चुनकर लाए। तो देखो अब वो मछली भी बनना चाह रहा है है ना? कभी वो पक्षी बनना चाह रहा था, कभी परियाँ, जादू की छड़ी लेना चाह रहा था, अब वो चंचल मछली बनना चाहता है। फिर देखिए क्या बनना चाहता है, उसका क्या मन कर रहा है। आसमान में घूमा करते घूंघर वाले काले बादल। तो जैसे आसमान में काले बादल घूमते हैं ना, घूंघर वाले मतलब घुंघराले, आपने बादल देखे हैं ना, उनकी शेप देखी है ना, कैसे होते हैं? ऐसा लगता है जैसे बालों में घूंघर पड़े होते हैं ना, कुंडल वाले बाल बोलते हैं ना, कर्ली से। तो कहते हैं हम भी उस घूमा करते काले बादलों की तरह इधर उधर और गड़गड़ करके शोर मचाते। आपको पता है ना, जब बारिश होने वाली होती है तो काले बादल छा जाते हैं और फिर वो शोर डाल देते हैं गड़गड़ का, आपस में टकराते हैं, है ना, गड़गड़ की आवाज़ आती है। और जैसे ही बारिश गिरती है, टप टप, है ना, बादल जब बरसते हैं तो कैसे जल की बूंदें कैसे बरसती हैं, टप टप की आवाज़ करती हुई, तो उनका बादल बनने का भी मन कर रहा है, है ना, और वो चाहते हैं हम बादल बन के पानी बरसाएँ। बाहर सब कितना सुंदर है, भरा खजाना खुला हुआ है, तोड़ ताड़ कर बंधन सारे, झोली अपनी भर लाए। मन करता है। तो बच्चे कह रहे हैं कि हम कहीं बंद कर नहीं रहना चाहते, घर के अंदर नहीं रहना चाहते, हम बाहर घूमना चाहते, प्रकृति को देखना चाहते हैं, नेचर को देखना चाहते हैं। कितना सुंदर खजाना भरा हुआ है बाहर, पशु हैं, पक्षी हैं, तितलियाँ हैं, है ना, मछली हैं, है ना, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको वो देखना चाहते हैं, उसको अपनी झोली में भरना चाहते हैं तो वो सारे बंधन तोड़ देना चाहते हैं, वो एक जगह बैठना नहीं चाहते हैं तो वो खुशियों से अपनी झोलियाँ भर लेना चाहते हैं, वो हर चीज़ वो कर लेना चाहते हैं जो वो करना चाहते हैं, जो जिसकी वो कल्पना करते हैं। तो बच्चों, वाकई में ये कविता बहुत सुंदर थी। केवल बच्चे ही नहीं, हम भी यही चाहते हैं कि हमें भी आज़ादी मिले, हम भी ज़िंदगी का मज़ा लें, लेकिन कल्पना करने से ज़्यादा कल्पना को सच्चाई में बदलना ज़रूरी है। कल्पना करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसके लिए पढ़ लिख कर कुछ बनना भी पड़ता है और अपनी इच्छाएँ आप तभी पूरा कर सकते हैं जब आप उस लायक बनेंगे। धन्यवाद।